Hello everyone, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? आई होप आप सभी बिल्कुल ठीक होंगे और मज़े से रह रहे होंगे। आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाली हूँ सन टैन के बारे में। आज मैंने ये टॉपिक स्पेशली क्यों चुना है डिस्कस करने के लिए इस वीडियो में, या फिर इसकी रेमेडी लाने का प्रयत्न या कोशिश मैंने क्यों की है, बिकॉज काफ़ी टाइम से ऑल ओवर वर्ल्ड या फिर हमारी सिटी में लॉकडाउन चल रहा था, जिसकी वजह से सब घर पे थे, ना कॉलेज खुले थे, ना स्कूल खुले थे, ना मॉल्स खुले थे, ना ऑफिसेज खुले थे। और अब सडनली जब हर जगह लॉकडाउन हट गया है, situations are very very much in control, तो बाहर जाने की वजह से हमारे ऊपर काफ़ी ज़्यादा सन एक्सपोजर हो रहा है और जिसकी वजह से हमारी स्किन टैन हो जा रही है। पहले हमें काफ़ी हद तक सन में रहने की आदत भी थी, हैबिचुअल थी हमारी स्किन, लेकिन अब बिल्कुल भी हैबिचुअल नहीं है, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा टैनिंग, बहुत ज़्यादा डैमेज हमारी स्किन में हो रहा है। If you are somebody who is suffering from sun tan, तो आपके लिए ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव और हेल्पफुल होने वाली है। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो अपने चैनल पे मैं स्किन केयर से रिलेटेड कुछ homeremedies, DIY tips share करती हूँ, क्लोथिंग हॉल वीडियोस शेयर करती हूँ। अगर आप इंटरेस्टेड हैं इनमें से किसी भी टॉपिक में या फिर दोनों ही टॉपिक में, then please do subscribe to my channel. Sun tan जो कॉम्बिनेशन स्किन टोन होती है या फिर नॉर्मल स्किन टाइप होती है, उनके सबसे ज़्यादा दिखाई देता है इस एरिया पे, नोज़ पे एंड फोरहेड पे। अगर मैं किसी हिल स्टेशन में जाती हूँ और मैं रिसेंटली गई भी थी, तो मुझे तो स्पेशली यू वोंट बिलीव कि मेरे नाक से लिटरली परत निकल रही होती है, इतनी ज़्यादा टैनिंग मुझे हो जाती है। तो मैंने ये वाली जो डीआईवाई रेमेडी मैं शेयर करने वाली हूँ, दैट इज़ टेस्टेड रेमेडी और मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद है personally. So without further ado let's get into the home remedy. So first step हमारा होगा मसाजिंग आवर फेस, या फिर किसी भी एरिया में, किसी भी बॉडी पार्ट में आपको सन टैन है, वहाँ पे हम ऑयल मसाज देंगे। मसाज लेने के लिए मैं यहाँ पे ले रही हूँ coconut oil, virgin coconut oil. This is the best best oil. आपको पता होगा जो कोकोनट होता है उसमें यूवी रेज से लड़ने की क्षमता होती है, यूवी रेज से प्रोटेक्ट करता है। अगर आपको कोई भी सनबर्न है और नॉर्मली फॉर दैट मैटर कोई भी मार्क्स हैं आपकी स्किन पे, पिगमेंटेशन है, उसे भी वो लाइटन अप करने में काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होता है। सो, आपको मसाज करनी है। If you have a dry और कॉम्बिनेशन स्किन तो आपको 10 मिनट तक अच्छे से मसाज देना है अपनी स्किन पे। If you have oily skin, don't think कि आपको मसाज नहीं देना है। ये एक बहुत बड़ा मिथ है कि ऑयली स्किन को ऑयल मसाज नहीं देना चाहिए। आपको मसाज करनी है, but 5 minutes will be enough for your skin type. तो आपको अच्छे से मसाज करना है। मसाज बेनिफिट्स क्या होते हैं? मसाज इन जनरल आपकी जो स्किन है उसे काफ़ी ज़्यादा हेल्दी बनाता है।
क्योंकि उससे आपके ब्लड का सर्कुलेशन होता है जो कि बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। हम अपने लाइफस्टाइल में अपने लिए वक्त नहीं निकालते हैं एंड हेंस हम बिल्कुल भी अपने स्किन को, अपने फेस को मसाज नहीं देते। तो अच्छे से आपको मसाज देना है, उससे ब्लड सर्कुलेशन होगा। जो भी डर्ट, जो भी टैन आपके पोर्स के अंदर एक्यूमुलेटेड है वो लूजन अप होगा और जब हम अपना मास्क अप्लाई करेंगे या इसके बाद जो हम फेस वॉश करने वाले हैं वो करेंगे तो आपको काफ़ी अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। अब मसाज हमने कर ली है। Second step is face wash. आपको जो भी फेस वॉश सूट करता है या जो भी फेस वॉश आप रेगुलरली यूज़ कर रहे हैं वो आप फेस वॉश यूज़ कर सकते हैं। मैं यहाँ पे अपना DIY face wash use कर रही हूँ क्योंकि मुझे वो पर्सनली काफ़ी अच्छा लगता है। फेस वॉश करते ही सेकंड स्टेप यानी कि फेस वॉश हमने जो कंप्लीट किया है आपको बहुत अच्छे रिजल्ट उसी टाइम मिल जाएंगे। कुछ चेंज आपको डेफिनेटली अपनी स्किन में दिखेगा और स्किन काफ़ी ज़्यादा सपल सॉफ्ट हो जाएगी। सो, बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट स्टेप और लास्ट स्टेप यानी कि फेस मास्क की तरफ। फेस मास्क बनाने के लिए मैं यहाँ पे ले रही हूँ योगर्ट यानी कि कर्ड यानी कि दही। उसमें मैं मिक्स करूँगी टोमेटो जूस। आप टोमेटो का पल्प भी ले सकते हैं, उसे ग्रेट करके भी डाल सकते हैं या फिर ग्राइंडर में मिक्स करके उसका प्योर जूस बना के भी डाल सकते हैं। These two ingredients will do miracle to your skin. बहुत अच्छे रिजल्ट्स देने वाली हैं। मास्क में जो मैं थर्ड इंग्रेडिएंट मिक्स करने वाली हूँ वो है वाइल्ड टर्मरिक। टर्मरिक बहुत पुराने ज़माने से हमारे स्किन के दाग धब्बों को लाइटन करने के लिए, आपके स्किन के टोन को ब्राइटन करने के लिए यूज़ हो रहा है। इसमें एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ होती हैं जो आपका खोया हुआ जो स्किन टोन होता है सन डैमेज की वजह से, एनवायरनमेंट की वजह से, पोल्यूशन की वजह से जो भी आपकी स्किन डैमेज हुई होती है उसे रेजुविनेट करने में काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होती है हल्दी। So mix all these ingredients really well और आपको इस मास्क को अप्लाई करना है। इस मास्क को एज it is अपने स्किन पे रहने दें फॉर गुड 20 मिनट्स और 20 मिनट के बाद नॉर्मल टैप वाटर से आपको वॉश ऑफ कर लेना है। That's all. सिर्फ 3 steps. One is your oil massaging, second is your face wash and third is your face mask and you will see your beautiful skin already. बहुत अच्छा टेक्सचर आपकी स्किन का निकल कर आएगा। अगर आपको वन वॉश में काफ़ी ज़्यादा या वन एप्लीकेशन में काफ़ी ज़्यादा रिजल्ट्स नहीं मिलते हैं, देन आफ्टर 3 डेज़ आप इस सेम प्रोसीजर को दोबारा फॉलो करें। Follow this procedure for good 1 month and you will see tremendous results. इतने अच्छे आपको रिजल्ट्स मिलेंगे आपकी स्किन पे that you will going to love this remedy, I am telling you. अगर आपको ये रेमेडी पसंद आई और आपको रिजल्ट्स मिले then do let me know in the comment section. That's it for the video guys. आपका सनटैन बिल्कुल रिमूव हो चुका है after applying this remedy. So please subscribe to my channel for more such videos and do let me know in the comment section कि आपको कैसी लगी है ये remedy. I see you soon in my next video. Till then bye.